हेलो जी, जय श्री राधे। तो भी कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। तो मैं भी अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ और खुश हूँ। तो ठंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गई है, तीन चार दिनों से लगातार जो है वो बारिश हो रही है। तीन दिन हो गए हैं बारिश इतनी हो रही है कि रात को भी बारिश हो रही है, दिन में भी बारिश, थोड़ी थोड़ी थम रही है, फिर से बारिश शुरू हो जा रही है। तो आज है संडे और संडे के साढ़े चार बजे मैं ये ब्लॉग शुरू कर रही हूँ। तो मेरी ना ये पूरी वीडियो देखना प्लीज़ और स्किप मत करना प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और क्या है कि वीडियो के लास्ट में ना मैंने एक बहुत ही अच्छी रेसिपी आपसे शेयर की है, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो बने रहें वीडियो के साथ एंड तक। तो ये सुबह साढ़े नौ बजे आज जो नाश्ता था वो बहुत लेट बन रहा है क्योंकि साढ़े नौ हो चुके हैं और बारिश लगी हुई थी सुबह, तो और वैसे भी आज संडे ही था तो वो लेट उठे हैं और फिर मैंने नाश्ता भी लेट ही शुरू किया। इससे पहले हम तीन बार चाय जो है वो पी चुके हैं। तो साढ़े नौ बजे तक मैं अपना मेरा जो पूजा का था और मेरा झाड़ू वगैरह यहाँ पे लग चुका है। तो आज उन्होंने भी मेरी काफ़ी हेल्प करवाई है साफ़ सफाई करने में, झाड़ू वगैरह <laughs> लगवाने में, क्योंकि बेड के नीचे आपको पता ही है बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उन्होंने बेड खसका के पूरा इधर उधर करके पूरा नीचे से जो है वो निकल मतलब जो कूड़ा है ना वो निकाला है। और उसके बाद फिर मैं अपना पूजा करके फिर आ गई थी मैं किचन में और यहाँ पे लगी हूँ मैं आलू के परांठे बनाने, आलू और प्याज के परांठे। तो यहाँ पे पहले तो मेरा मन था कि मैं कुछ और बनाऊँ सुबह नाश्ते में, लेकिन इन्होंने बोला नहीं मुझे आलू के परांठे खाने। तो यहाँ पे धनिया हरी मिर्च जो है वो मैंने काट ली है, प्याज काट लिया है, आलू जो थे वो सुबह ही मैंने बॉयल कर लिए थे, लेकिन नाश्ता जो है वो थोड़ा लेट बन रहा है। तो ये थोड़े से आलू मैंने बचा लिए हैं, तो इसकी जो रेसिपी है वो मैं अलग से शेयर करूँगी आपसे। इनकी भी मैं एक बहुत अच्छी रेसिपी जो आपसे शेयर करने वाली हूँ। हाँ जी, तो ये आलू के परांठे जो बन रहे हैं ना, रेसिपी ये नहीं है, लेकिन रेसिपी और है जो मैंने रात को बनाई थी और वो थोड़ा जल्दी आ गए थे ना, तो उनको उन्होंने बाद में बोला कि मुझे ना ये बना के दे दो, तो मैंने सोचा चलो आपसे भी शेयर कर लेती हूँ। तो वीडियो मैंने रात को ही शूट कर ली थी उसकी, ताकि मैं आपसे शेयर कर।
देख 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 देख।
मजी हिलू।
ये क्या होता मैक्स? कौड़ है कौड़ है। जलेबी खानी। मैक्स जलेबी खानी है? जलेबी। यहाँ पे हम कुछ हंसी मजाक कर रहे थे, यहाँ पे मुझे वीडियो जो वो म्यूट करनी पड़ी है जो ये कह रहे थे, तो ये मैं आपको नहीं सुना सकती थी, तो बस यहाँ पे मुझे म्यूट करनी पड़ी।
बोलो ना आज आज नहीं करनी दाढ़ी है दोपहर ही है कने।
हम्म
मैं बोले आज नहीं चुगनी फ़र्क कर दी।
हम्म
कल भी मैं कल भी बरखा ही डैडी तीन रजाइयाँ और दूइयाँ
कितनी है?
तीन। चलिया तो अपने भराओ की बोले वजन लगा दा फिर ठंड जा दी।
हेलो जी, जय श्री राधे। तो भी कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। तो हम भी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और खुश हैं। वही ठंड कैसी है आप लोगों के वहाँ पे? हमारे यहाँ तो बहुत बारिश हो रही है, दो तीन दिन हो गए और एक दो दिन और बारिश बताई है। बहुत बुरा हाल है, अंदर रह के तो पागल, मतलब जैसे पागल होते हैं ना, बिल्कुल कैदी कैदियों की तरह हो गए हैं, क्योंकि कोई काम होता नहीं है और ठंड इतनी ज़्यादा है, बिस्तर से उठने को मन नहीं कर रहा है। बस सुबह भी झाड़ू वगैरह लगाया और खाना खुना खाया, फिर सो गए। उसके बाद सो क्या गए, मतलब ऐसे बिस्तर पे बैठे रहे और काम वाम कुछ भी नहीं हुआ। और आज तो संडे था, वो भी घर पे ही थे, तो बस थोड़ी सी साफ़ सफाई की मैंने। ये ऊपर का ना ये ये वाली सेल्फ साफ़ की और साथ में फिर मैंने ये वाली सेल्फ साफ़ की। अब जो है वो मेरे को सामने वाली अलमारी रह गई है साफ़ करने को, जो कि जिसमें बर्तन है वो करनी है सफाई। और तो आज तो मेरे से इतना हो पाया क्योंकि ठंड बहुत लग रही थी। और अभी जो है वो मैं चाय बना रही हूँ। यहाँ पे चाय जो है वो सिर्फ मैं अपने लिए ही बना रही हूँ, क्योंकि वो कह रहे थे कि मैं घर में थक गया हूँ, पूरा दिन अंदर रह के, बारिश थोड़ी सी थमी थी और वो चले गए बाज़ार तक। आपको बताना था कि ये वाला जो स्विच है ना, <coughs> जैसे ये रखती हूँ ना मैं गैस के ऊपर रखती हूँ, जैसे कुकर वगैरह ना, तो वो सीटी मारता है, तो वो जो उसकी जो मतलब निकलता है, थोड़ा बहुत पानी निकलता है सीटी से ना जो, तो ये फिर सारा गंदा हो गया। और आज मैं उनको पूछ रही थी कि कैसे साफ़ करूँ इसको, तो क्योंकि एक बार पहले भी मुझे करंट लगा था यहाँ पे, क्योंकि कुकर ने सीटी मारी ना और वो पानी थोड़ा थोड़ा इसके यहाँ पे अंदर चला गया था। और उसके बाद मैंने थोड़ी देर में मैंने ना मिक्सी लगा दी यहाँ पे साथ में, और जैसे मैं मिक्सी लगाने लगी तो मुझे पड़ा करंट। उस दिन के बाद मैं यहाँ पे ना, मेरे को बहुत डर लगता है, मुझसे साफ़ तभी नहीं हुआ पा रहा है। आप देखते होंगे कि ये स्विच जो है वो कितना गंदा है, क्योंकि साफ़ नहीं होता है। वो वाला स्विच भी धुएं की वजह से काला हो गया है, वो वाला भी मैंने साफ़ नहीं किए हैं। ये किचन के स्विच जो है ना, ये साफ़ किए ही नहीं है, क्योंकि ये वाला मुझे डर लगता है इससे, तो मैं सोच रही थी कि चलो उनको बोलती हूँ कैसे साफ़ करना, तो वो बोल रहे थे कि मैं बताऊँगा किस तरह साफ़ करना, नीचे से मेन स्विच बंद करना पड़ेगा तब ये स्विच जो है वो साफ़ होंगे। और तो ये भी फिर स्विच मैं उसी दिन करूँगी साफ़, क्योंकि वही डर तो डर है, करंट करंट लग गया कहीं तो फिर मरमरा गई तो कोई नहीं देखेगा, तो इस वजह से फिर ये मैं करूँगी साफ़, उनको बोला मैंने वही करेंगे।
तो आज संडे को मैंने किचन की थोड़ी सेल्फ़ की सफाई की और बाकी नीचे के जो बेड थे उन्होंने थोड़ा उनके नीचे जो है वो झाड़ू वगैरह लगाया तो लगा दिया, मतलब आज काम बांट लिए थे हमने। तो बस यहाँ पे मेरी चाय वगैरह जी सैटरडे की क्लिप लुबाम वगैरह ये नीचे और थोड़ा सा अंदर इसकी धुनी दूंगी। उसके बाद फिर मैं आ गई ऊपर और ये भी जल्दी आ गए थे शाम को, तो इन्होंने फरमाइश की थी कि मुझे ये सब बना दो। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ चीज़ चिल्ली। तो यहाँ पे मैंने पनीर को जो है वो छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, शिमला मिर्च काट ली है, प्याज भी काट लिया था बड़े बड़े टुकड़ों में, हरी मिर्च को भी काट लिया था लंबे लंबे पीसेस में। तो यहाँ पे मैंने तेल जो है ना वो ये नॉन स्टिक वाली कढ़ाई है, तो इसमें जो तेल है ना पहले मैं थोड़ा डालूंगी, सारा जो अब पूरी कढ़ाई में इसको हिला के मतलब चिपके ना इसके अंदर कुछ। फिर थोड़ा दो चम्मच मैंने और डाल दिए थे तेल के। उसके बाद जो वो जैसे धुआं निकला तो उसके अंदर डाल दी मैंने हरी मिर्च। उसके बाद डाल दिया मैंने ये मोटे मोटे प्याज के जो छिलके निकाले थे ना, एक एक पीस कर दिया था मैंने इनका। तो ये तो अब इनको 10-15 सेकंड तक जो है वो फ्राई कर लेना है, तो ब्राउन नहीं करना है इनको, बस थोड़ा थोड़ा ही 10-15 सेकंड तक ही भुनना है। उसके बाद डाल देंगे टमाटर। तो टमाटर को भी ज़्यादा गलाना नहीं है क्योंकि वो मज़ा नहीं आएगा फिर। उसके बाद जो है वो एक चम्मच नमक डाल देंगे, शिमला मिर्च भी डाल देंगे साथ में ये, और बिल्कुल मतलब 10-15 सेकंड तक ही इनको पकाना है क्योंकि ज़्यादा गल जाएंगे तो फिर वो अच्छे नहीं लगते हैं, टेस्ट इनका बहुत ही अजीब सा आता है। तो अब बस नमक डाल देंगे और फिर इनको दोबारा से जो है वो अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे 10-15 सेकंड तक सबको। अब बारी है सोया सॉस की, तो आधा चम्मच ही इसमें डालना है, ज़्यादा नहीं डालनी है, बाकी बाद में डालेंगे। तो अभी फिर इसके बाद डाल देंगे हम ये टमाटो सॉस। उसके बाद डाल देंगे हम जो तेज़ वाली मिर्च होती है ना वो एक चम्मच। तो फिर अब इनको मिलाने के बाद, सबको मिलाने के बाद जो है थोड़ी सी और इसमें सोया सॉस डालेंगे आधा चम्मच के करीब। फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर इन सबको जो है वो मिला लेंगे, अच्छी तरह से पकने देंगे इनको। उसके बाद जो है वो फिर हम डाल देंगे इसमें पनीर। का मौसम हो ना तब तो इन चीज़ों को खाने के लिए बहुत मन करता है, चटपटी चीज़ों को। अब मैंने पनीर भी इसमें डाल दिया। अब इसको फिर से अच्छी तरह से मिला के और फिर अगर आपको soya sauce sorry tomato sauce अगर कम लगे ना आपको तो थोड़ी इसमें आप और डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो फिर ऊपर से जो धनिया है ना वो भी थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। और लो जी ये होगी बहुत प्यारी सी डिश। तो देखो कितनी लाजवाब बनी और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।